तूल्स है जो आपको यूज करना है जब आप डिवीडी रोम उपन करते हैं यह जो है लैप्टोप और डेक्ष्टॉप दोनों के लिए आता है जैनरली ये सीप्यू में यूज होता है और और आप इसको रिप्लेस भी कर सकते हैं और अगर कुछ प्रावलम होता है तो उस में आप फीकस भी कर सकते हैं यह जो है साटा ढिविडी रोम बोलते हैं इसको अक्चलि यह सिर्फ आप यह देखर है आप यह जो एक्स्टैसरीज है जो आपको यह सिस्टम में आता है और यहां पर गुलू लगा के स्टिक किया गया है तो जब आप इसको रिप्लेस्मेंट करेंगे तो इसको आप निकाल लीजिये और इसके बाद इसको चेंज करके फिर आप स्टिक कर दीजिये तो चलिए अब हम लोग इसको ओपन करते हैं यह जो स्कुर्डाइबर है यह आपको आउनलाइन मिल जाएगा और आप प्रचिस भी कर सकते हैं अगर आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा मैं आपको लिंक में दे दूंगा और यह कि देखिए इसके जो इसके जो इसके जो स्कुरू है वह बहुत चोटे होते हैं तो थोड़ा अपध्यान से रखिएगा अगर मिस्प्लेस हो जाएगा तो फिर वह दिक्कत करेंगे आपको और इसको ओपन करने के लिए थोड़ा से इसको स्लाइड करना है बैक साइड में बैक साइड में स्लाइड करने के बाद आप देखो कि लेप्ट साइड में इसका एक हुक बना हुआ है यह आप यहां से थोड़ा सा उठाओगे और इसको थोड़ा सा बैक सेड पूल करोगे तो यह जो लॉक है वह अनलोक हो जाएगा और इसको आराम से आप ओपन कर सकते हो तो यह ओपन करना बहुत ही आसान है अगर आप नए हो इस फिल्ड में तो भी आप आराम से इसको ओपन कर सकते हो कोई प्रावलम नहीं है उसमें यह एक छोटा सब पिन होता है जो जिससे आप ट्रे को बाहर निकाल सकते हो और चेक कर सकते हो क्या-क्या इश्यू है जब य जब इसमें पावर होता है तो आपको सिर्फ बटन प्रेस करनी होती है और यह ट्रे बाहर आजाता है बट अभी यह पावर में नहीं है इसके कारण आपको एक निडल की जरूरत होगी जिए ट्रे को बाहर निकाल देती है यह जिनरली जो होता है आपका जो आप जब भी प्रेस करोगे तो यह बाहर आजाएगा और कभी-कभी क्या होता है यह लॉक हो जाता है जिसके कारण नहीं हो पाता है तो चलिए अब हम लोग इसके बैक में जाते हैं और देखते हैं कि इसको कैसे ओपन करते हैं क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती है यह चोटा सा जो यहां पर मेकनिजम लगा हुआ है जिसके कारण यह ट्रे जो है वो लॉक होता है और बाहर आता है तो यह चोटी चीज है जो जाम हो जाती है कभी-कभी जिसमें तोड़ा सा कुछ लुप्रिकेंट यूज करके आप इसको फ्रीक बना स गत्रे यह करते हो और यह फिर से अपना काम करने लगेगा है तो अब मेरा अब अपनेल बाण रिप्र अबहुआ है यह जो ऑर उबitude रॉबगाता है तो छुए दो बेसारो का इसको आपन कर लेता है कि अब है यि एक मैत आर चांपथë लिया यह दूसरा मैंने ओपन कर लिया अब देख सब तो यह ओपन हो गया है ऐसे जेनरली इसको ओपन नहीं करना है यहां पर मैं आपको बता दूँगा कि क्या-क्या ओपन करने के देखिए यहां पर एक लॉक है यहां पर वन टू थ्री और यह में फोर्ट एक्चली इसमें चार लॉक लहें कुछ फ्रंट में भी हैं लेकिन मैं बताऊंगा कि जुरुत नहीं है इसको अलग करने का पहले आप यह ओपन कर लीजिए तो इसके लिए आपको करना क्या है एक ऐसा चुटा सा चिम्टा लेके आप इसको यह चुटा से पिर आप धी 0-2 कि अधर कुझ प्रेंकर लिक्ता से और उसी तरह से बाकी सभी को भी चुए है इसको प्रइश की कर सीधा करके देखे यह जो है यह सिस्टम जो है यहां पर सपोर्ट करता आपके पिन को और आपके स्टार्ट बटन को तो उपन और ख्लोज बटन को इसको आप में साइड में रख देता हूं अभी खिलाल के लिए अब आप देख सकते इसमें क्या-क्या है तो मैं दिखाना यह जो है आपका मोटर है अगर मोटर में कुछ प्राउलम होता है तो आप आराम से मोटर चेंज कर सकते हैं यह आपका जो हैड का मूवमेंट है यह जो आपका बेसिकली लेंस है लेंस में आपका यह लेंस भी आप गर आपके पास एक्स्टा है तो आप प्रिपैर कर सकते ह प्रावल्म नहीं है आपको यह ध्यान में रखना है कि एक पत्ती बाटने ऐमसे पलेट यूवाइर है उनना चीज को जाय रीप्लेश्मेंट नहीं है यह बहुत अनलों देखं सकते हैं यह फक्रूंत नहीं होता है आपका लेंस होगा और मोटर दो ही चीज खराब होता है और जो यह वाली पार्ट है यह वाली जो आपकी पार्ट है यह बेसिकली आपका open close के लिए काम आता है मैं आपको एक एक्जांपल देता हूँ आप देखो यहां से यह जो आप प्रेस करते हो तो यह जो है लॉक को अनलॉक लॉक करता है तो सेम फंक्शन है जब आप यहां से बटन प्रेस करते हो तो यह जो है डेटा जो है यह इसको भेजता है और यह वहां पर जाके यह आपको मैंने यहां प तो ये सारी चीजें ढाल को कोब करना लेको नहीं है लेनिए और अज़िसमेगेजर गीक्लीन कर लेना है आपको कुछल ज्ञादा यहां पे गन दाशो़स होने लगे और कोब कोफ़ ज्यादा ज्यादा लगे तो आपको थोड़ा यूस करना कुछ नहीं है आप us तोड़ा चाड़ा कोई खुई प्लींग कर लेता हो जब डैटल यूज करने कासा करना और कोसिशा करना कि इस अरिया को वह शलता को वह ऐक्ट लोशेक्ट सवाइथ कि बहुत सारे जो फ़्ट थाट साथे हैं वे प्लास्टिक कद अंच जिसको पेट्रोल It तो इस चीज का ध्यान में रखना है और बस आपको इस पार्ट को कुछ भी छूना भी नहीं है और यहां से आपको क्लीन कर देनी है यह जो वीडियो है हमने सिर्फ आपको नॉलिज परपस के लिए बनाए गया कैसे ओपन करते हैं क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है इन सब ची जेनरली आपको यह फ्रेंट पैनल नहीं मिलता है मार्केट में सिर्फ आपको यह जो डिवीडिड ड्राइब है वो मिलेगी तो इसके लिए ओपन करने के लिए आपको यह जेनरली आपको ओपन करना है तो आपको ओपन करने के लिए क्लिए है यहां से आप प्रेस करोगे देरे देरे प्रेस करते जाओगे और इसको पुल करते जाना मैं एक एक जाम्पल दिखा देता हूं आपको थोड़ा से कॉम्पलिकेटेड है आराम से आपका निकल जाए गई है तो यह बहुत ईजी पी है और आप आराम से निकाल सकते हो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है तो और और इसके बाद आप देखो यहां से मैं वह भी दिखा देता हूं यह जो आपके बटन है यह जो छोट ने तो आपको आपको बस यह मोलत, बहुत बड़ा मतलब कोई रॉकेट सायंस नहीं है। अराम से इसको यूज कर सकते हो आराम से देखाल के आप नया, अपना अपना एक अपने अन नया आपको ध्यान में रखना है बाकी तो इसमें कुछ वैसा है नहीं चलिए इसको क्लोज कर लेते हैं देखिए यहां पर एक इस चीज का ध्यान रखना है और इन सब चीजों का ध्यान रखना है तो आप जब आप लगाओगे तो सबसे पहले आपको यहां ऐसे और उसके बाद यहां देखिए यह हुलका अमिश को छब कर." आप इसको कुए कि तो सदीजने के वाद यहां पर तोड़ा थोड़ा दबाना है तो सदीच एज सदीच सद्राइत कि परका दो कि यह जह पांता। स्टील का बना है तो इसलिए आपको थोड़ी सी साउधानी बरतनी पड़ेगी देखिए यह लॉक हो गया लॉक होने के बाद आप इसमें आप स्टूर डाल दीजिए अपी टाल दीजिए कमने बाद ये डे मुआ हो उसके चीचा भीछ वीति टाल यांगे रिल्चेक्वा क्यानन की पड़ेगी श्रane की दोत मेशकर बड़ेगी देखिए बयाद things स्टूरन आपक आपको अगाए ब्लसुटेक्टिए करना है क्योंकि बहुत कॉंप्लिकेटेड होते हैं तो आप बहुत सॉफ्ट हैंड का यूज कीजिए स्क्रू गरा लगाने के लिए या फिर ओपन करने के लिए और यह देखिए ओपन हो गया कुछ चीजे यहां पर सॉट सर्किट होती है तो प्रॉब्लम होता है इसको अगर पावर नहीं आ रहा है तो आप अगर चाहिए तो यह टोटल पूराने वाले पार्ट से जनरल यह नया मिलता नहीं है तो आप पूराने पार्ट से इसको एक रिप्लेस कर सकते हैं रिप्लेस करने के बाद चेक कर सकते हैं कि काम कर रहा है या नहीं कर रहा है चलिए तो फिर इसको हम लोग पैक कर देते हैं यह हमारा हो गया complete अब वंगा लगा लेते हैं कैप लगानी के लिए मैंने फिर से बताया था आपको दो ही चीज का द्यान रखना है यह यह जो है आपको यहां पे जो है आपको पहले लगाना है और उसके बाद थिर आपको अपाल का सा कि अधियान दखना प्रेगा दर्वाइज यह बहुती जी है लगना कि अधिया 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 यह दो जो लॉक है इसके कारण दिक्कत हो रहे थी अधिया आराम से लॉक हो जाता है अधिया थोड़ा से आगे प्रेस कर दीजिए यह पूरी तरह से लॉक हो जाएगा अब आप रुष्टेए स्क्रू लगा दीजिए आप देख सकते हैं यह एच्पी का डिवीडी रॉम है यह सिर्फ रीड कर सकता है राइट नहीं है राइटर नहीं है और चलिए अब इसको तो हम लोग टेस्ट करते हैं और उसके बाद फिर आपको अब टेक करते हैं तो यह सिप्लियो हमारा रखा हुआ है यहां पर मैं इसको एक बाद टेस्ट कर लेता हूं तो इसके लिए आपको साटा केबल है यह आपको यहां पर साटा केबल को यह आपने यह साटा केबल मैं ने लगा दिया इसमें और इसके बाद जो है मैं टेस्ट कर लेता हूं कि यह काम कर रहा है या नहीं कर रहा है यह कुछ चीजें होती है जो आपको सिर्फ त्यान में रखना है और आपको दिखा देता हूं पर से थेंगे दोस्तों आसा करता हूं कि यह वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा और इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर इसी तरह से की इन्फरमाटिव वीडियो के लिए थेंक यू